Hello friends, good morning to all of you. आज है अठारह मार्च और अठारह मार्च से सारे टॉप CURRENT AFFAIRS हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ उसके अलग से सौ से डेढ़ सौ अलग से जीएस के फैक्ट्स रिवीजन करेंगे और मैप के साथ भी स्टडी करेंगे, ताकि ओवरऑल आपकी तैयारी अच्छी हो और एग्जाम में आपके एक भी क्वेश्चन ना छूटे हो। और चूँकि सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं इसलिए आप वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, आप इसकी PDF हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ले सकते हैं क्योंकि WhatsApp group जो है वो फुल हो चुका है, तो आप टेलीग्राम से प्लीज़ जाके डाउनलोड कर सकते हो। पुराने भी PDF सारे उस पर पड़े हुए हैं। किस देश ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ ड्रग ट्रायल स्टार्ट कर दिया है? तो ये जो है option A Germany, B China, Italy या यूएस। तो ये ऑफिशियली यूएस ने ये घोषणा की है कि उसने छियालीस लोगों पे ये ट्रायल स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। तो यूएस, यूएस की राजधानी क्या है? तो ये है वाशिंगटन डीसी। और फोर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट कौन है वहाँ के? तो वह है डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। डोनाल्ड ट्रंप कौन से पार्टी से हैं? तो वो रिपब्लिकन पार्टी से चुने गए हैं। अब बात करते हैं यूएस के बारे में कुछ और। तो यूएस की जो फाइव ग्रेट लेक्स हैं उनका क्या नाम है? मिशिगन, ईरी, ऑन्टेरियो, तीन हो गए, और दो और लेक्स हैं उनका नाम क्या है? ह्यूरॉन। ये जो है ग्रेट फाइव लेक्स यूएस के हैं। जर्मनी की बात करते हैं, जर्मनी की राजधानी है बर्लिन, और जर्मनी की जो चांसलर हैं एंजेला मर्केल, वे दुनिया की सबसे पावरफुल महिला हैं, ठीक है। तो आपको ये याद रखना चाहिए। नेक्स्ट जो है वो ये है चाइना। चाइना की राजधानी है बीजिंग और युआन या रेनमिनबी यहाँ की करेंसी है। कोविड नाइन्टीन आपको पता ही है, डब्ल्यू एच ओ ने जो कोरो-, नोवल कोरोना वायरस है उसका ऑफिशियली नाम बताया था कोविड नाइन्टीन, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन इसका ऑफिशियल नेम है। डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब हुई थी? तो सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, और जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसकी हेडक्वार्टर है। तो ये डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड फैक्ट्स जरूर याद रखिएगा। और चाइना के ही वुहान शहर से ये वायरस शुरू हुआ था, तो ये फैक्ट जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट, चाइना का जो राजधानी है बीजिंग, वहाँ पे ए आई आई बी मतलब एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, और न्यू डेवलपमेंट बैंक इसका भी हेडक्वार्टर है चाइना की राजधानी बीजिंग में। न्यू डेवलपमेंट बैंक को ब्रिक्स बैंक कहते हैं। ब्रिक्स आपको पता ही है, ब्रिक्स के द्वारा जो इस्टेब्लिश्ड बैंक था वो था ब्रिक्स बैंक, और उसका नया नाम जो है वो न्यू डेवलपमेंट बैंक है। अब इसकी स्थापना कब हुई थी? तो ये दो हज़ार चौदह में हुई थी, और के वी कामत भारत की ओर से पहले इसके प्रेसिडेंट बने थे। तो दोनों तीनों जो फैक्ट मैं बताया हूँ ये सब एग्जाम में पूछे जाते हैं। ब्रिक्स के बैंक का नाम क्या है, तो आपको ये याद रखना चाहिए। साथ ही साथ आपको जो है एक बार बार पूछा जाता होगा एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में। तो एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो स्थापना हुआ था वो नाइनटीन सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स में हुआ था, सिक्सटी सिक्स सेवन के दौर में हुआ था। और इसमें जो है इसके अभी सबसे जो इसकी मुख्य बात यह है कि इसके प्रेसिडेंट जो बने गए हैं मसात्सुगु असाकावा, मसात्सुगु असाकावा ये एडीबी के प्रेसिडेंट बने और एडीबी का जो हेडक्वार्टर है वो फिलीपींस मनीला में है। हम लोग एशिया का आज फुल मैप देखने वाले हैं जिससे सवाल बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, इटली का आपको पता ही है, यहाँ भी कोविड नाइन्टीन बहुत खतरनाक अपना असर फैलाया हुआ है। तो चलिए देखेंगे हम लोग, और मैप हम लोग यूरोप का भी देख चुके हैं। किस देश को तीन स्कूल बिल्डिंग बनाने के लिए भारत ने फाइनेंस किया है? इंडिया ने किस देश में तीन स्कूल बिल्डिंग बनाने के लिए? तो ऑप्शन ए नेपाल, श्रीलंका, भूटान और म्यांमार। आपको पता ही है ये भारत के सब पड़ोसी देश हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर, ये है नेपाल। ठीक है, नेपाल आपको दिख रहा होगा, भारत के एकदम उत्तर साइड में छोटा सा देश है नेपाल, और इसी को भारत ने फाइनेंस किया है। अब बात करते हैं भारत और उसके पड़ोसी देशों के बारे में। तो भारत की सबसे ज़्यादा बाउंड्री लगती है वो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर बांग्लादेश के साथ लगती है। फिर उसके बाद उनचालीस सौ तैंतीस किलोमीटर लगती है किसके साथ? चाइना बॉर्डर, चाइना के साथ। फिर सत्रह सौ ग्यारह किलोमीटर लगती है पाकिस्तान के साथ। और क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का एक कौन सा स्टेट है जिसे अफगानिस्तान की बाउंड्री लगती है? तो ये जम्मू एंड कश्मीर है। और जम्मू एंड कश्मीर का जो पीओ के रीजन है, जो पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है, वहीं से इसकी लगती है। अब जो मुख्य बातें ये पूछी जाती हैं कि भारत के कौन-कौन से स्टेट किस विदेशी बाउंड्री से लगते हैं। तो आप अगर पूरा मैप देखोगे अच्छे से तो इधर बांग्लादेश से जो है बांग, पश्चिम बंगाल लगता है, असम लगता है, ठीक है, और त्रिपुरा लगता है, और, और कौन सा लगता है बताइए? मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ये सब असम, ये सारे देश जो हैं बांग्लादेश से लगते हैं। और भूटान और थिम्पू यहाँ इसकी राजधानी है। नेपाल की राजधानी काठमांडू है। नेपाल की राजधानी काठमांडू में सार्क का हेडक्वार्टर है। ठीक है, सार्क आपको पता ही है, इसका हेडक्वार्टर है काठमांडू में। और नेपाल और काठमा नेपाल और भूटान के बीच में भारत का एक स्टेट कौन सा स्टक्ड है? तो वो है सिक्किम। तो यहाँ सिक्किम है, आपको ये पता होना चाहिए। सिक्किम जो है नेपाल, काठमांडू और तिब्बत के बीच में स्टक है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना चाहिए, स्टक मतलब फंसा हुआ है। अब भारत के जो ईस्टर्न सोर्स पे जो राजधानी जो देश है वो है म्यांमार। म्यांमार की राजधानी है नैपीडाउ, और नैपीडाउ आपको पता ही है, यहीं पे एक मांडले था जहाँ पे जो है काले पानी की सज़ा दी जाती थी मांडले जेल में। तो आपको ये पहले अंग्रेजों के ज़माने की बात है ये। अब जो मुख्य बातें हैं जो आगे भी मैप में हम लोग पढ़ेंगे तो ये वो ये हैं कि थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक, वियंतियाने की राजधानी है लाओस और कंबोडिया की राजधानी है नोमपेन। यहाँ पे दिया है, जिसको राज्य राजधानी में प्रॉब्लम है प्लीज़ नोट कर लो। वियतनाम की राजधानी है हनोई। और साउथ चाइना सी आप लोग बहुत सुनते होंगे, जहाँ चाइनीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा अपना दबदबा फैलाए रहते हैं, तो वो इलाका है ये, ठीक है। और अब देखते हैं नीचे हम लोग मलेशिया, मलेशिया के जो नए राष्ट्रपति वहाँ बने हैं उनका नाम क्या है, मऊदीन यासीन, ठीक है। तो ये मलेशिया अभी रिसेंट में न्यूज़ में चल रहा है और ये मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर। और एक क्वेश्चन आता है गल्फ ऑफ सियाम या गल्फ सियाम गल्फ जो है कहाँ पाया जाता है, तो ये थाईलैंड के पास पाया जाता है। एक और मैं बता दूँ, ये नीचे का जो पूरा रेड जोन आपको दिख रहा है ये इंडोनेशिया है और इंडोनेशिया की राजधानी अभी जो है न्यू बोर्नियो आइलैंड में बनाई गई है, पहले जकार्ता थी और अब इसकी राजधानी हो जाएगी ईस्ट कालीमंतन, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक ये है कि ये जो आपको यहाँ लाइनिंग दिख रही होगी सिंगापुर के बगल में, यहाँ पे स्टेट ऑफ स्टेट ऑफ मलक्का है, जिससे पूरे वर्ल्ड का ट्रेड कंट्रोल होता है और हर देश की नेवी खड़ी रहती है। तो स्टेट ऑफ मलक्का सिंगापुर और इंडोनेशिया के बीच में है और ये अंडमान सी को या फिर बे ऑफ बंगाल को जो है साउथ चाइना सी से जोड़ती है, या फिर इधर के सारे इलाकों को इधर के सारे इलाकों से जोड़ती है। तो ये हम लोग डिटेल में मैप में देख चुके हैं। अब बात करते हैं श्रीलंका की। श्रीलंका की राजधानी कहाँ है? कमर्शियल कैपिटल है कोलंबो और जयवर्धनेपुरम कोट्टे ये जो है एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका के बारे में एक और ख़ास बात क्या आपको पता है कि पाक स्ट्रेट और बे ऑफ मन्नार के द्वारा ये भारत से अलग होता है, मन्नार की खाड़ी के द्वारा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, और नहीं तो एक ही फैट में काफ़ी सारे टाइम बीत जाएंगे। नेक्स्ट जो है हमारा क्वेश्चन का वो part, T twenty cricket men's world cup twenty twenty में कहाँ होगा? ये इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि इस देश ने अभी अनाउंस किया है कि कोरोना वायरस की वजह से वो शेड्यूल टालेगा नहीं। और ये जो है option A Australia, England, US, India. तो बताइए इसका right answer T twenty cricket world cup, ये तो बहुत ईजी है यार, ये जो है ऑस्ट्रेलिया में होगा, ऑस्ट्रेलिया में इसका आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट जो है इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में पिछला जो है आईसीसी वर्ल्ड कप हुआ था, इसमें न्यूजीलैंड ने न्यूजीलैंड मतलब हार गई थी और इंग्लैंड जीत गई थी। तो आपको कमेंट करके ये बताना है कि उसमें मैन ऑफ द मैच और मैन ऑफ द सीरीज आपको जो पता हो इसमें से किसे मिला था, ठीक है। तो ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा इजी है। और आपको पता है यूएस को अभी रिसेंट अपने क्रिकेट टीम इन्होंने अनाउंस किया है और इंडिया में भी बहुत सारे आयोजन होने वाले हैं मैच के, तो आप अगर जानते हो तो कमेंट करके बताइए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हॉकी का वर्ल्ड कप तो इंडिया में आयोजन होने वाला ही है। सुप्रीम कोर्ट ने कौन सी सेना में महिलाओं के परमानेंट कमीशन को अलाउ कर दिया है? ऑप्शन है army, navy, air force, coast guard. तो बताइए ये कौन है? ये इंडियन नेवी है। इन्होंने महिलाओं की परमानेंट कमीशन पे को अलाउ कर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। और इंडियन नेवी का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली आपको तो पता ही है। और इसके जो हेड का नाम क्या है, मतलब जो हमारे एडमिरल है उनका नाम है करमवीर सिंह। ये तीनों आप लोग याद रखिएगा। आर्मी के जो हेड है उनका नाम क्या है, उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक है। और एयरफोर्स के जो हेड हैं उनका नाम क्या है, तो आर के एस भदौरिया। तो राकेश कुमार सिंह भदौरिया यहाँ के जो है चीफ है। और एक क्वेश्चन आता है एयरफोर्स के, अब क्वेश्चन एक ये आता है कि आर्मी के ये कितने नंबर के अभी मनोज मुकुंद नरवाने बने हैं, तो ये 48 नंबर के चीफ बने हैं आर्मी के। तो ये क्वेश्चन चूंकि तुरंत ही अपॉइंट हुए इसलिए जरूरी हो जाता है। अब एक नया पोस्ट बना है CDS का, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। अगर आपको बारे में इसे नहीं पता है तो जाके मेरे डिस्क्रिप्शन वाले लिंक में वीडियो जरूर देखिए, क्योंकि उसमें मैंने बहुत डिटेल से इसे समझाया है, क्योंकि इससे सवाल आएगा। ये न्यूली क्रिएटेड पोस्ट है, ये जो है तीन साल का इनका कार्यकाल होगा। और पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है, बिपिन रावत हैं, और उन्होंने वो तीन साल के लिए सर्व करेंगे, पैंसठ साल तक रिटायरमेंट होगा। उनका क्या कार्य क्षेत्र होगा, कहाँ कहाँ वो कार्य करेंगे, इन सब पे डिटेल वीडियो पड़ी हुई है, मैं उसका लिंक शेयर कर दूंगा अपने व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप दोनों जगह, तो आप लोग वहां से जाके देख सकते हैं, ठीक है। और एक और ख़ास बात यह है, four star grade military general होंगे। जैसे यूएस वगैरह में फाइव स्टार होते हैं, तो यहाँ ये फोर स्टार ही होंगे। तो ऐसे बहुत सारे उसमें बताया गया है, डिटेल देखना चाहिए आपको। An extra an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar, author name मतलब बुक के लेखक, बुक का नाम है an extraordinary life a biography of Manohar Parrikar. तो चूंकि ये हमारे भारत के पूर्व रक्षा मंत्री थे और गोवा के बहुत मुख्यमंत्री भी थे, इस बार इन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है मनोहर पर्रिकर को। तो आपको ये इन पे जो बुक लिखा गया है उसे याद रखना चाहिए। तो ऑप्शन एक जो है माया भूषण नागवेकर और सदगुरु पाटिल, अभिरूप भट्टाचार्य। तो इसमें राइट आंसर क्या होगा, ये होगा एक और दो दोनों। ये दोनों लोगों ने मिलके इसे तैयार किया और इसे लिखा है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखना है, मायाभूषण नागवेकर और पाटिल, ऐसे याद कर सकते हैं ट्रिक स्वरूप, नागवेकर और पाटिल। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये है, चमेली देवी जैन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन ए रोहिणी मोहन, आरफा शेरवानी, या फिर एक और दो, या फिर कोई नहीं। तो बताइए, ये बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन है। ये जो है रोहिणी मोहन और आरफा शेरवानी को दिया गया है, दोनों जो चमेली देवी जैन पुरस्कार है इन दोनों लोगों को दिया गया है। तो प्लीज़ इसकी PDF लेके आप लोग जरूर रिवीजन कर दें और वीडियो को लास्ट तक देखने की एक हैबिट बनाएं, क्योंकि इससे रिलेटेड जो जीएस के फैक्ट्स मिलाते हैं वो अनमोल है। और बाकी सारी चीज़ें तो आप लोग तैयारी कर ही रहे हैं, और कौन से क्वेश्चन में दिक्कत है आप बता सकते हैं मुझे। चमेली देवी जैन पुरस्कार जो है रोहिणी मोहन, आरफा शेरवानी। साथ ही साथ एक और बात मैं बता दूं, मंथली CURRENT AFFAIRS की जो है वीडियो आ चुकी है और उसमें मैंने 120 क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए रखे हैं। अगर आपने उसे प्रैक्टिस नहीं किया है तो उसे ज़रूर कर लें, क्योंकि वो आपका जो है सात से आठ घंटे टाइम बचा देगा। मात्र तीस मिनट की वीडियो है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से उसमें पढ़ाया गया है और आपके सारे क्वेश्चन कराए गए हैं। आपको अपनी क्षमताओं का पता भी चलेगा कि कितने आप पानी में हो, कितना पढ़ रहे हो, कितना नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है। तो चमेली देवी जैन पुरस्कार जो है ये पत्रकारिता से रिलेटेड पुरस्कार है, ठीक है। किसकी पुरस्कार है पहले तो ये जाननी चाहिए। ये जो है पत्रकारिता के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है।
Next, first country to suspend finance market, ये बहुत बड़ा न्यूज़ है दोस्तों। वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाले दुनिया का पहला देश। ऑप्शन है फिलीपींस, इंडोनेशिया, सिंगापुर, मलेशिया। तो ये जो है फिलीपींस बन गया है। फिलीपींस की राजधानी कहाँ है? तो मनीला है। हम लोगों ने ऊपर मैप में देखा था फिलीपींस की राजधानी। आइए मैं उसको एक बार और दिखा देता हूँ आपको। ये है हमारा, जिसे हम लोग पढ़ रहे हैं इधर की तरफ आप लोग, ये रहा मलेशिया, ठीक है, ये रहा मले, मलेशिया, और इसके ऊपर जो है इधर की तरफ ये है फिलीपींस, इधर की तरफ फिलीपींस। तो ये फिलीपींस की मलेशिया की राजधानी है फिलीपींस, और यहीं पे एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है। और एक खास बात यह है कि फिलीपींस के जो प्रथम राष्ट्रपति थे रेमन मैग्सेसे, उन्हीं की याद में रेमन मैग्सेसे अवार्ड दिया जाता है, और ये अवार्ड इस बार रवीश कुमार को मिला है, तो ये आपके एग्जाम में जरूर आएगा, आपको ये ध्यान रखना चाहिए। सिंगापुर की राजधानी है सिंगापुर सिटी, और डॉलर वहाँ की करेंसी है। और इंडोनेशिया की तो आपको पता है रुपया वहाँ की करेंसी है, और फिलीपींस की पेसो वहाँ की करेंसी है। किस पूर्व न्यायाधीश को राज्यसभा सदस्य मनोनीत किया गया है? तो ऑप्शन ए रंजन गोगोई, शरद अरविंद बोबड़े, अल्तमस कबीर और एच एल दत्तू। तो ये जो है अपॉइंट किए गए हैं रंजन गोगोई। आपको पता है पूर्व चीफ जस्टिस थे, और इनके बारे में जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, जो लोग भी इस चीज इंपॉर्टेंस समझ रहे हैं उसे ध्यान से सुने। जो अयोध्या मामले में जो जितने लोग भी जज थे उनका नाम जरूर याद रखिए, क्योंकि वो हिस्टोरिकल डिसीजन थे, उन सारे जज पे बेस्ड क्वेश्चन जरूर आएंगे। तो रंजन गोगोई, शरद अरविंद बोबड़े जो कि हमारे अभी करंट चीफ जस्टिस हैं, ठीक है, डी वाई चंद्रचूड़, अब्दुल नासिर और अशोक भूषण, ये पांच जजों की बेंच ने फैसला सुनाया था अयोध्या मामले में, ठीक है। उसलिए एकमात्र मुस्लिम जो जज थे वो कौन थे? अब्दुल नासिर। और रंजन गोगोई जो थे इन्हों को राज्यसभा सदस्य मनोनीत किया गया। आपको पता है राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि वो बारह सदस्यों को राज्यसभा में मनोनीत कर सकता है और दो सदस्यों को लोकसभा में। तो ये एक स्पेशल पावर होती है राष्ट्रपति की। शरद अरविंद बोबड़े जो हैं हमारे अड़तालीस नंबर के ये चीफ जस्टिस है और इनका कार्यकाल अट्ठारह महीने का होगा और ये महाराष्ट्र से हैं, ठीक है। रंजन गोगोई चूँकि ये न्यूली अपॉइंटेड हैं इसलिए आपको याद रखना चाहिए। रंजन गोगोई जो हैं सैंतालीस नंबर के थे और इन्हें अब तो राज्यसभा का सदस्य मनोनीत कर दिया गया। अल्तमस कबीर कौन है? तो ये भी पूर्व हमारे चीफ जस्टिस रह चुके हैं। H L Dattu, H L Dattu जो हैं वो हमारे N H R C national human rights commission के हेड है और ये भी भारत के पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं। तो एच एच एल दत्तू जो हैं एन एच आर सी के हेड हैं, चूँकि जो चीफ जस्टिस होते हैं पूर्व वहीं बनते हैं एन एच आर सी के head, national human right commission के, और ये पैंसठ से सत्तर साल तक वहाँ कार्यरत रहते हैं।
और लोकसभा और राज्यसभा के बारे में कुछ स्पेशल फैक्ट्स मैं आपको रिवीजन करा दूं। लोकसभा और राज्यसभा ये नाम कब दिया गया? तो ये दिया गया उन्नीस सौ चौवन में। और प्रथम जो आम सभा का चुनाव हुआ था इक्यावन में, और प्रथम जो है संविधान मतलब संविधान लागू होने के बाद जो पार्लियामेंट की पहली मीटिंग हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार किसी स्टेट में कब बनी थी? तो वो बनी थी नाइनटीन सिक्सटी सेवन में, वो केरला में थी, ठीक है, लेफ्ट गवर्नमेंट बनी थी। तो ये सब एक्स्ट्रा फैक्ट जरूर याद रखिए क्योंकि एग्जाम में बार बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, कौशल शतरंज योजना किस सरकार की है? तो मैंने कल ही बताया था युवा हब योजना, कौशल शतरंज योजना, और परसों के CURRENT AFFAIRS में मैंने टोटल डिटेल में बताया था। तो ये जो है उत्तर प्रदेश की सरकार है, ठीक है, आपको ये ध्यान होना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्स कोविड नाइन्टीन के लिए भारत के द्वारा कितना सहायता राशि दी जाएगी? तो ये आपको इसलिए याद होना चाहिए क्योंकि ये एक इजी अमाउंट है, और इजी अमाउंट नहीं है मतलब इजी में वे में याद हो जाएगा, अमाउंट तो बहुत हार्ड है। तो ये अमाउंट है दस मिलियन डॉलर सार्स कोविड नाइन्टीन के लिए। जो भी इस तरीके के वायरस फैलेंगे उसमें एक कंटिजेंसी फंड बनाया जा रहा है, उसी में दस मिलियन डॉलर भारत डोनेट करेगा। तो दस मिलियन डॉलर ये डिजिट आपको याद होना चाहिए। तो इसी के साथ आज का CURRENT AFFAIRS समाप्त होता है। मंथली CURRENT AFFAIRS जरूर देखें क्योंकि उससे आपकी रिवीजन हो जाएगी, और बाकी के प्लेलिस्ट को भी जरूर देखें क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। Thank you so much, bye for now.